नमस्कार साथियों, UpscMaster में आप सभी का स्वागत है। वासुदेव बलवंत फड़के अर्थात क्रांति के आदि पुरुष, जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के पश्चात अंग्रेजों के खिलाफ सशस्त्र सैन्य विद्रोह किया और ब्रिटिश सरकार को नाको चने चबाए। इस लेक्चर में हम इनके द्वारा किए गए विद्रोह पर सारगर्भित चर्चा करेंगे और जानेंगे हर लिहाज से कि ऐसे क्या कारण रहे कि इन्होंने विद्रोह का रास्ता अख्तियार किया और जानेंगे उन सभी पहलुओं को जिनके चलते ब्रिटिश सरकार ने इन विद्रोह का दमन किया। मित्रों, वासुदेव बलवंत फड़के का जन्म 1845 में महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले के चेरगोड़ी गांव में हुआ था। इन्होंने बम्बई विश्वविद्यालय से अपनी पढ़ाई पूरी की और आर्मी डिपार्टमेंट में अकाउंट सेक्शन में इन्होंने काम किया। पूना में जिस दौरान ये रहा करते थे तो इनका तालमेल स्वतंत्रता सेनानियों के साथ काफ़ी बढ़ा। ये महादेव गोविंद रानाडे के विचारों से काफ़ी प्रभावित थे। महाराष्ट्र वाला जो क्षेत्र है वहाँ किसानों की समस्याएं लगातार बढ़ती जा रही थी और इन समस्याओं ने वासुदेव बलवंत फड़के को काफ़ी प्रभावित किया। ये इस बात को मानने लगे कि भाई किसानों की दुर्दशा का जो मूल कारण है वो धन का बहिर्गमन है और अगर इस समस्या का निवारण हो सकता है तो वो तभी हो सकता है जब हम यहाँ स्वराज्य की स्थापना करें। स्वराज्य वही जिसकी संकल्पना को कभी शिवाजी ने तैयार किया था। तो इन्होंने जो है किसानों को संगठित किया और 1879 में सशस्त्र विद्रोह कर दिया। इस विद्रोह में इन्हें धन की आवश्यकता थी, सेना की आवश्यकता थी, तो इसके लिए इन्होंने जो धनी साहूकार थे, जो फिरंगी हुआ करते थे, उनके साथ लूटपाट की और अपना सैन्य संगठन मजबूत किया। अंग्रेजों की सैन्य व्यवस्था को ठप करते चले गए। फड़के ने जो है रामोसी संगठन की स्थापना की और जिसका मूल लक्ष्य ही स्वराज्य को बनाया और यह नारा दिया कि स्वराज्य को प्राप्त करके ही हम अपनी समस्याओं को जड़ से समाप्त कर सकते हैं। फड़के का विद्रोह इतना सशक्त था कि पूना के विश्राम बाग में कुछ अंग्रेज अधिकारियों की बैठक हो रही थी, तो फड़के की जो तैयार की गई सेना थी, जिसको रामोसी सेना भी कहा जाता था, उसने इस बाग को घेर लिया। अंग्रेजों अधिकारियों की हत्याएं कर दी गई और इसे आग लगा दी गई। सरकार बिल्कुल घबरा गई और इस विद्रोह को दबाने के लिए रिचर्ड नाम के एक सैन्य अधिकारी को स्पेशली भेजा गया। अगले ही दिन पूना में फड़के ने पोस्टर चिपकवा दिए कि जो रिचर्ड नाम के इस अधिकारी का सर काट कर लाएगा उसे पचहत्तर हज़ार रुपये का इनाम दिया जाएगा। ब्रिटिश सरकार और घबरा गई और इनके पीछे हाथ धोकर पड़ गई। फलस्वरूप 1880 में फड़के को गिरफ्तार कर लिया गया और इन पर राजद्रोह का आरोप लगाकर काला पानी भेज दिया गया। यहीं इनकी मृत्यु हो गई। इनकी मृत्यु के पश्चात दौलता रामोसी ने इस आंदोलन का नेतृत्व किया और इसका मूल कारण भी रहा ऋणों गिरावट के कारण ज़मीन जो है साहूकारों के पास गिरवी होना हो जाना, अर्थात जस तस किसानों की बढ़ती समस्याएं। उम्मीद है कि लेक्चर आपको बढ़िया से समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।